हाई और मैं हूरितिका और आज हम लोग बनाने वाले हैं तर्बूज का जूस जो कि बहुत ही सिंपल तरीके से बनाने वाले हैं कोई ताम जाम इसमें बहुत जादा नहीं रखने वाले हैं और ये जूस आप लोग अगर घर में कोई फास्ट है तो ये जूस पी सकता है क्यों कि हम लोग इसमें नमक का इस्तेमाल नहीं करने वाले हैं और ये जूस आपके बच्चों के लिए तो बेस्ट आप्शन रहेगा गर्मियों के टाइम में इनकेस आपके बच्चे फ्रूट्स खाने में बहुत जादा नाटक करते हैं तो ये जूस तो उनके लिए बेस्ट होग तर्बूज का क्वालिटी बहुत अच्छा होना चाहिए आप टेस्ट कर लिए उसको तर्बूज मीठा हो तो जूस पीने का आनंद और ही आ जाता है तो ये देखिए यहां पे तर्बूज को अच्छे से धुलके हमने कट कर लिया है और ले लिया है थोड़ा सा चीनी और वाटरमिलन का जूस बनाते टाइम आप नमक का भी यूज कर सकते हैं उसका टेस्ट भी बहुत अच्छा लगता है पर मैं उपवास में बना रही हूं तो मैं नमक का इस्तेमाल नहीं कर रही हूं और आप लोग पुदीना या फिर तुलसी का पत्ता इनकेस आपके पास और आपको ये वाटरमिलन जूस बनाने के लिए किसी भी जूसर की जरूरत नहीं है बहुत ही सिंपल तरीके से हम बहुत ही अच्छा जूस बना लेंगे तो ये देखिए यहाँ पे हमने सारे जो वाटरमिलन है उसको इसमें ट्रांसफर कर लिया है इसमें थोड़ा सा हम न नीठा है उस पर डिपेंड करेंगा और ये देखिए हमारा जो वाटरमिलन जूस है यह ओल्मोस बनके रेडी है इसको हमने मिक्सर को चला लिया है लगातार नहीं चलाया है थोड़े थोड़े देर रुक के हमने चलाया है ताकि इसके बीज जो है पिसे नहीं और आप वाटरमिलन फ्रेश वाटरमिलन बिल्कुल घर का बना हुआ फ्रेश जूस बनके रेडी है तो गाइस फ्लीज ये रेसिपी आप लोग जरूर ट्राय करिए इस तरीके से जूस एक बार जरूर बनाएए और हमारे साथ भी अपना एक्सपिरियंस शेर करिए कि कैसा लगा आ वाटरमिलन का सिंपल सा जूस बनाने का प्रोसेस और वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब करिए थैंक यो सो मच